हेलो वह बई शो तो नहीं रहा था हां बई शो रहा था या अजी यार मैंने तुम्हारा चैनल देख्था है और तुम्हाफी अच्छे गैजल सुखनाते हो क्या इस्टम ये बताना था वह भाई या तुम्हाफी वताना था कि ठंड की होजए थे पाउं बोर ठंडे रहते हैं क्या तुम्हाफी इसकैलेटर को चुबनाओंगे क्या यार क्या ये बातसुबा नहीं हो सकती है हमारे वैसे आइडिया तो अच्छा था झाल झाल यह है कोटन पेपर मैं इस कोटन पेपर को अपने सॉक्स के साइज का काट लूँगा अब मैं कोपर वायर को इंस्टेंट ग्लू की मदद से इसके उपर लपेटूंगा झाल झाल अब मैं इस हीटिंग पैड को सिलाई करूंगा ताकि इसकी वायर्स बाहर ना आए मैं इसे सप्लाई दिने के लिए बरम वोल्ट का यूज कर रहा हूँ मैं इसका जो तंपरेचर है वो थर्टी सिक से थर्टी से थर्टी से तक ग्राइब कर रहा हूँ जो के हमारे पाओं को गरम करने के लिए काफी है मैं इसके लिए कर रहा हूँ कि अच्छा गाइज मैं इस हीटर को बना लिया है और यह काफी अच्छा प्रफॉर्म कर रहा है इसका जो अप्रोक्स तंपरेचर है वो थर्टी सिफ्स डिग्री संडिग्रेट है और दूसरी बात जिए कि मैंने हीटर को नीचे लगाया ताके हमारा पाओं हीट को पूरा अबसर्ब कर सके और मैंने इस बड़ी बैटरी का यूज किया है आप चाहें तो इससे भी छोटी बैटरी का यूज कर सकते हैं टाके बैटरी को याँ पे होल्ड करने में कोई भी दिक्कत ना हो और ये बैटरी मेरे पास एक थी इसलिए मैंने सिरफ एक ही मरे बनाए अगर ये मरे पास दौनों हुँगी तो मैं दौनों हेटर को बनाऊंगा और इस सरदी में अपने दौनों पाउँग्रों को गरम लोटे लोटे कि एारव के लिए log